दूधिया से मेल बनाए लियो, दूध में पनिया न पीवेगी, गोरी टॉप जिंदगी जीवेगी। आज तो भैया खुशी के मारे मुंह पे रुका ना जा रहा होए। अगर भैया घर में साली आए वाह के खुशी अलग होतो है, अगर छोटी वाली साली आए तब तो भैया खुशी दोगुना हो जातो है। अरे क्यों रे गधड़िया, कब से मैं तोको ढूंढता फिर रहा हूँ, कहाँ चलो जाता है मेरे साथ की तू? अरे यार कबूतरा, मैं तो तीन चार घंटे से यहीं पे लेटा हूँ यार, अपना घर छोड़कर कहीं भी ना गयो। ये बता तू मोको, मैं तोको हरपाल के टूवल पर बुलाया था, आया क्यों ना तू? अरे हमारे पास इतना टाइम थोड़ी ना है मेरे सास की कि मैं हरपाल के टूवल पर आऊं। इतनो बिजी, इतनो बिजी हो गया है मेरे सास की तू। ये बताओ यार गधड़िया, का तेरो मिलिट्री फौज में सिलेक्शन हो गया हो का, जो तू कहीं घर से बाहर ना निकल रहा हो? अरे बेटा अभी तू कुंवारो है ना, तो को का पता। अरे क्यों, शादीशुदा लोग की ही मिलिट्री और फौज में भर्ती होती है का, कुंवारे की ना होती है? अरे मेरे सास की भर्ती किन की हुई है? अरे भर्ती वर्ती किसी का ना हुआ है, अरे हम तो घर ही पड़े हैं। तो मेरे सास की घर पर इतना डरे डरे क्यों पड़े हो भाई, हर बार के टूवल पर क्यों ना आया तू? अरे यार कबूतरा, आज हमारे घर पे रिश्तेदार लोग आ रहे हैं, या कि मारी मैं ना आया हरपाल के टूवल पे। तेरे घर पे रिश्तेदार? अरे ऐसा कोई रिश्तेदार आ रहा हो भैया जो तू इतना डरा डरा सा घर पे पड़ा हुए? अरे कबूतरा, थोड़ा अपने दिमाग पे जोर डाल, को आ सकत हो हमारे घर पे? मोको तो लगता है भैया तेरे मामा आ रहे होंगे, और को आएगा तेरे घर पे? अरे हमारे मामा तो पिछले ही महीना आ गए थे। अरे तो फिर तेरे मौसा आ रहे होंगे। अरे मौसा तो हरिद्वार घूमने गए हुए, मौसा कहाँ से आ जाएंगे? अरे मेरे सास की काहे को मेरे दिमाग का माँ बहन कर रहा है तू? अरे बताता क्यों ना है कि हमारे घर को आ रहा हुए? अरे अपने दिमाग पे थोड़ा जोर डाल, जोर डाल, को आ रहा हुए। अब तू एक बात मुँह को ये बता, तू राजी राजी बता देगो कि मैं तेरा खटिया पलटूं? कब से पूछ रहा हूँ, कब से चूतिया ही बना रहा हो तू, मुँह को ठीक से ना बता रहा हो कि को आ रहा है को ना आ रहा हो। अरे देख लियो देख लियो, अकल ना है तेरे पास। मोको तो ऐसा लगता है कि तेरे सार आ रहे होंगे। अरे थोड़ा और नीचे आ, थोड़ा और नीचे आ, बहुत सही जा रहा हो तू। अरे तो फिर को आ रहा हो, तेरी सास आ रही है का? अरे थोड़े और नीचे आ, थोड़े और नीचे आ, थोड़ा ऊपर चला गया हो तू। तू राजी राजी मोको बता देगा कि उठाऊं मैं डंडा? अरे जो आएगा हमारे घर पे मैं उसके संग पूरे गांव में डोला करूंगा। अरे तो तेरे सार का लड़का आ रहा होगा, और को आएगा तेरे घर पे? मोको तो लगता है भैया पूरे जिंदगी में तो पे दिमाग कभी ना आवेगा। अरे मुंह पे दिमाग ना आवेगा तो तू ही बता दो को आ रहा है तेरे घर पे। अरे याद कर कबूतरा, याद कर, पिछली बार मैं पूरे गांव में किनका हाथ पकड़ के घूम रहा था? हाथ पकड़ के घूम रहा था पिछली बार? मुँह पे तो भैया याद ना आ रहा हो। अरे समझ गए हो मेरे सास की, समझ गए हो। अरे तेरी सारी आ रही है, तेरी सारी।
अरे मेरे सास की तोको यह बात कितनों देर में समझ में आई यार। अरे तेरी सारी कब आ रही है यार, कितनों देर में आ रही है? अरे मोको भी बता दियो। अरे देख लियो मेरे सास की, देख लियो, आंखें फटी की फटी ही रह गई है सारी का नाम सुनते ही। अरे यार गधड़िया, पूरे गांव में तू ही तो एक मेरो जिगरी दोस्त हो यार। या पूरे गांव में मेरो तो भैया किसी के संग ना बैठता हो जितना तेरे संग बैठता है। अरे बस बस रहन दो, मैं समझ गयो। अरे यार भाई लाला गधड़िया, मेरा भी जुगाड़ बनवा दो यार, यार ठंड में मैं तो भंडारे कर दूंगा भंडारे। अरे यार कबूतरा, जुगाड़ तो मैं बनवा दूंगा, लेकिन तोको भंडारे करने पड़ेंगे भंडारे। अरे यार भाई गधड़िया, कैसे भी करके यार मेरो अपने साली के संग शादी करवा दियो, मैं भंडारे कर दूंगा, बहुत जोर की भंडारे कर दूंगा। चाहे मोको एक बीघा खेत बेचने पड़ जाए, लेकिन मैं भंडारे कर दूंगा, बहुत जोर की भंडारे कर दूंगा। चल तो फिर आ जा। अरे कहाँ चलना है भैया? अरे घर चलेंगे, और कहाँ चलेंगे, थोड़ी देर में ही साली आने वाली होगी घर पे। अरे हाँ हाँ भैया गधड़िया, चलो चलो, हम भी चल रहे हैं घर पे। अरे देख रहे हो भैया, दूसरे की साली को देख के कैसे लार टपक रही है जाके। मुँह से भी पहले भाग गयो है घर पे। जाके देखो भैया, घर पे साली आई है कि ना आई है। जब से बाबूजी को पतो चले हैं कि हमारे घर पे हमारी बहन आ रही है, तब से एक को बार घर में ना आए। हमारे घर से, हमारे परिवार से इतनों जलते हैं, इतनों जलते हैं कि पूछिए मत। अगर उनकी बहन आएगी तो पूछिए मत, कहेंगी ये ला वो ला, कचौड़ी बना, समोसा बना, पूड़ी बना, और हमारी बहन आ रही है, मुंह फूल गए हैं उनके। हमारी बहन आ रही है, पूछिए मत, सारे के सारे पेट का पानी सूख गया है उनके। सोच रहे होंगे कहीं ऐसा ना हो कि घर पे चलेंगे तो पेप्सी भी पिलाने पड़ेंगे मोको। अरे कोई बात ना है, कोई बात ना है, जब उनकी बहन आएगी तो मैं भी घर में लेट जाऊंगी पेट दर्द का बहाना करके, पानी तक ना दूंगी, तब पता चलेगी उनको। अरे क्यों भगवान, अरे कैसे सुबह सुबह चिल्लाते चिल्लाते मुंह में से झाग गिर रहे हैं तेरे। अरे झाग ना गिरेगी तो क्या गिरेगी? अरे क्या करूं, आरती उतारूं तेरी? तुम्हारे कर्म देख के दिल तो मेरो यही कहतो है कि चप्पल निकालूं और उतारूं आरती तेरी। अब देख लियो मेरे सास की, देख लियो, बेमतलब का गरम पड़ रही है मुंह पे। अरे गरम ना पड़ूंगी तो क्या करूंगी? अरे क्या हुआ? अरे कुछ बतावेगी भी कि बेमतलब का गरम पड़ रही है मुंह पे। अरे जब मेरी बहन तुमसे कल ही फोन करके बताई कि आज के दिन आ रही हूँ मैं, तुम स्टेशन पर जाके वह को ले ना पा रहे हो। अरे वो तो हमारे पास पाँच मिनट पहले ही कॉल लगाई थी, कह रही थी जीजा मैं स्टेशन पर से उतर चुकी हूँ और टेम्पो पकड़ के घर आ रही हूँ। अब तू बेमतलब का गरम पड़ रही है, अब जब गरम पड़ रही है तो भाई मैं क्या कर सकता हूँ? अरे गरम ना पड़ूंगी तो क्या करूंगी, सवेरे से तुम गायब हो चुके थे, दिख ही ना रहे हो कहीं पे। अब तू ज्यादा बढ़ बढ़ के ना बोल रही है। अच्छा अच्छा, सही बात मैंने तुमसे बोल दी तो बढ़ बढ़ के बोल रही हूँ।
अब तू मोको हाथ उठाने पर मजबूर मत कर, कहीं ऐसा ना हो कि छोटी बहन के सामने बड़ी बहन का बेइज्जती हो जाए। अरे यही काम तो है तुम्हारो, बस हाथ उठाओ और मारो मोको। मेरा तो कोई है नहीं, मार लियो, जितना चाहो उतना मार लियो। अब तू मेरो खोपड़ी बेमतलब का खराब मत कर, चुपचाप तो को समझाए रहा हूँ, शांति से चली जा भीतर। अरे क्यों, भीतर जाके मैं बक्से में बैठ जाऊं? अरे ना ना, बक्से में काहे को बैठेगी, ला ढोल ला मजीरा ला, बजा यहीं पे। मैंने तो शुरू से ही तो को छूट दे दिया था, या कि मारी तेरी आवाज इतनो निकल रही थी, वरना तू मेरे सामने इतनो बोलती ना। चलो चलो ठीक है, मैं कुछ ना बोल रही, घर में रिश्तेदार आ रहे हैं, झगड़े करने से क्या मतलब। अरे हाँ हाँ, झगड़े तो मैं ही कर रहा हूँ, तू तो कर ना रही है, कलेश तो मैं ही हूँ। अरे कम से कम जाते मेरी बहन को लिवा लेते, बताओ वो बेचारी अकेले ही आ रही होए। अरे टेंशन मत ले, टेंशन मत ले, अरे वो तो पढ़ी लिखी है, आराम से आ जाएगी घर। अरे ये बता तू तैयारी वैयारी कुछ करी कि ना करी अभी? अरे सवेरे से तुम तो दिख ही ना रहे थे, तो क्या तैयारी करूं मैं? अरे तुम टेंशन मत लियो, तुम घर पे पकौड़े सकौड़े बनाए लियो, हम जाके बाजार से पेप्सी लेके आवेंगे। अरे यार गधड़िया मोको पेप्सी का पैसा दे दो, मैं ही जाके लेते आऊं। अरे जब तोको पैसे ही देने पड़ेंगे तो मैं ही जाके ना लेते आऊं। जीजा राम राम। हाँ? अरे अरे साली साहिबा, अरे राम राम, आ गई तुम? अरे पिलपिली, अरे आ गई तुम, ये बता हमें रास्ते में कोई परेशानी उरसानी तो ना भाई तुमको? अरे नहीं जीजी, हमको रास्ते में कोई परेशानी दिक्कत ना हुई, मैं तो बहुत आराम से आई हूँ। अरे जीजा जी, अरे गले ना मिले हुए का हमसे पिछली बार की तरह? अरे नहीं साली जी नहीं, अरे अब तो तुम बड़ी हो चुकी हो, अगर तुमसे गले मिलेंगे ना तुम्हारी दीदी गुस्सा करेंगे। अरे पिलपिली, मुँह से गले ना मिला जा रहा है तो को। अरे जीजी, तुमसे गले मिलने के लिए मैं तो कब से परेशान हूँ। अरे कम से कम हमसे भी गले मिल लेती। अरे तेरो दिमाग ठीक है कि ना ठीक है मेरे साथ की? अरे ना यार भाई गधड़िया ना, अरे मैं तो ऐसे ही मजाक कर रहा था यार। और बताइए दीदी, तुम ठीक ठाक हो ना? अरे हाँ हाँ पिलपिली, मैं तो ठीक हूँ। ये बता घर पे मम्मी पापा सब ठीक ठाक है ना? अरे हाँ हाँ दीदी, घर पे तो सब ठीक ठाक होए। चल अच्छा एक काम कर, तू बैठ यहीं पे, मैं तेरे लिए चाय बना के लाती हूँ। अरे रहने दो दीदी, रहने दो, चाय वाय मत बनाओ, काहे को परेशान हो रही हैं? अरे तू काहे को रोक रही है मोको, तू यहीं पे बैठ, मैं तेरे लिए चाय बना के लाती हूँ। और बताओ साली, क्या हाल है तुम्हारो, कैसे कट रही है जिंदगी? अरे जीजा जी, सब दुआएं हैं आपकी, बहुत बढ़िया कट रही है जिंदगी। और बताओ पढ़ाई कैसे चल रही है तुम्हारी? अरे क्या बताऊं जीजा, पढ़ाई में तो मन ना लग रहा है मेरो। अरे क्यों, क्या हो गया? अरे जीजा अब क्या बताऊं तुमसे, अरे तुम तो खुद ही समझदार हो, समझ लो।
हमें तो लगता है साली जी अब तुम्हारो जल्दी ब्याह शादी करवाने पड़ेंगे। अरे नहीं जीजा जी नहीं, अरे मैं अपनी ब्याह शादी अभी नहीं कर रही। अरे कर लियो साली जी, ब्याह कर लियो, हम तो ब्याह करने के लिए कब से तैयार हूँ। अरे जीजा ये को है? अरे ये कोई ना है, ये हमारा दोस्त है, गांव का है। अच्छा अच्छा, ये तो बहुत भोला है। अरे हम तो बहुत भोले हैं और हमारा घर भी बहुत बड़ा है, हमारे घर में केवल हम हैं और मम्मी पापा बस। अरे तो मोए कहाँ को बता रहे हो भाई? अरे मैं तुमसे पूछ रही हूँ का जो तू बता रहे हो कि मेरे घर में मैं हूँ, मेरे मम्मी पापा हैं बस। अरे मैं तुमसे ये सब बातें थोड़ी ना पूछ रही हूँ। अरे नहीं नहीं साली जी, मैं तो बस तुमसे ऐसे ही बता रहा हूँ। क्यों रे कबूतरा, तू अपना मुंह बंद कर रहा है कि भगाऊं तुम्हें अपने घर से बाहर? अरे नहीं यार गधड़िया, मैं तो बस ऐसे ही मजाक कर रहा था यार। अब की बार अगर ज्यादा तू बोलेगा तो मैं भगा दूंगा अपने घर से बाहर। अरे नहीं यार गधड़िया, अरे साली के सामने मेरो बेइज्जती मत कर यार। अरे साली जी, हमारे गांव के सब लौंडन ऐसे ही हैं, गांव में किसी की साली आ जाए पीछे पीछे घूमते फिरते रहते हैं। अरे क्यों भाई गधड़िया, घर में साली आ गई है तो घर से बाहर भी ना निकल रहा है मेरे सास की। अरे तो क्या मेरे घर के बाहर तमाशा हो रहा है का, जब मैं घर से बाहर निकल के आऊं तमाशा देखवे? अरे घर के बाहर ना हो रहा होए तो घर के भीतर तो हो ही रहा होए। अरे राम राम साली जी। अरे राम राम जीजा, राम राम। अरे हमारा भी थोड़ा बहुत ख्याल कर लिया करो, अरे हम भी गदरिया के दोस्त हैं और तुम्हारे जीजा जी हैं। अरे तू चिंता मत कर, तेरो ख्याल मैं करूंगा, अरे मैं हूं ना। अरे भैया गदरिया, तू तो गुस्सा हो गया यार, तू तो गुस्सा हो गया। अरे मैं तो गुस्सा ना हो रहा, मैं तो तेरो आरती उतारूंगा आरती। अभी रिश्तेदार है घर में जाके मारी तो को कुछ बोल ना रहा हूँ मैं। अरे मेरो जीजा तो थोड़े गर्म दिमाग के हैं, अरे जब देखो तब गुस्सा करते रहते हैं, या के बातों का बुरा मत मानिएगा। वैसे तुमसे एक बात कहूँ? अरे हाँ हाँ कहिए। तुम्हारी आवाज मोको एकदम कोयल की तरह लग रही है, एकदम पतली आवाज है तुम्हारी। अरे मेरे डंडे भी बहुत प्यारे हैं, कभी देखो है तुम? क्यों रे प्रिया, या से जब मेरो सेटिंग चल रहा होए तो तू काहे बीच में बोल रहा होए? सेटिंग चल रहा होए? अबे तू अपनी शक्ल कभी शीशा में देखा है कि ना देखा है? अरे ये तो सिर्फ मुंह से प्यार करती है। अरे जब पिछली बार आई थी तब इसे बात बात हो गया था इससे मेरी। अरे साली जी, अरे बता दियो, बता दियो कबूतरा के किन से ज्यादा प्यार करती हो तुम? अरे मैं तो किसी से प्यार ना करती हूँ। अरे ओ पिलपिली, अरे पहले तुम भीतर जाओ, मैं इनकी अच्छे से खातिरदारी कर दूं। क्यों रे प्रिया, अरे काहे को तू चूतिया बना रहा हो मेरे सास की? जब या के संग मेरो चक्कर चल रहे हैं तो काहे को बेमतलब का तू झूठी झूठी बातें फैला रहा है? क्यों रे मेरे सास की, तुम दोनों यही सब करने के लिए मेरे घर में घुस आए? वैसे तो मेरे सास के घर पे कभी ना आवेंगे, साली आने की खबर क्या सुन ली, सारे के सारे घर पे पहुंच रहे हैं। अरे क्यों भाई गदड़िया, अरे तोको तो अच्छी तरह से पता है ना यार कि तेरे साली के संग मेरे चक्कर चल रहा है। रुक ले मेरे सास की, तेरो भूत उतार दूं अभी। अरे अरे ओ भैया गदड़िया, ओ भैया गदड़िया, छोड़ दे यार, छोड़ दे यार, ना आऊंगा तेरे घर कभी, छोड़ दे भैया। मार गधड़िया, मार साले को, मार, छोड़ियो मत या को। अरे अरे छोड़ दे भैया, अरे छोड़ दे भैया, ना आऊंगा, ना आऊंगा तेरे घर कभी ना आऊंगा भैया।